अब हम देखने वाले हैं Phasor Diagrams. अगर आपको Phasor Diagram समझ में आ गया तो आपको सिंपल Harmonic Motion SHM में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो इसलिए इस चीज़ को ध्यान से देखना। देखो हमारे पास जो सिंपल Harmonic Motion होता है, जैसे ये यहाँ पर पार्टिकल इस तरीके से वाइब्रेट कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है, यहाँ पर पार्टिकल इस तरीके से ऊपर नीचे आ रहा है, तो हम बोलते हैं ये पार्टिकल्स सिंपल Harmonic Motion कर रहे हैं। इसको हम रिलेट कर सकते हैं एक सर्कुलर मोशन से। किस तरीके से? मान लो हमारे पास इसका एम्पलीट्यूड है ए और यहाँ पर एक सर्कल में एक पार्टिकल है, वो भी इस तरीके से घूम रहा है, सर्कल का रेडियस की वैल्यू भी है ए के बराबर। तो इस वक्त मान लो यहाँ से पार्टिकल स्टार्ट होता है, यहाँ से वो इस तरीके से घूमना स्टार्ट होता है, किसी भी टाइम टी पे मान लो वो यहाँ पे पहुँच चुका है, तो उसने इतना जो एंगल ट्रैवल किया है, इसको हम बोल सकते हैं कि लेट से ये जो एंगल हमारे पास आया है, this angle becomes omega times T, है ना। टी इज इक्वल टू ज़ीरो पे यहाँ था और उसका एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, तो इस तरीके से वो घूम रहा है। इसका जो रेडियस है उसकी वैल्यू है ए। अच्छा, अगर मैं बोलूँ कि यहाँ से इस तरीके से लाइट आ रही थी और यहाँ एक दीवार है, तो उस दीवार पे इसकी शेडो बनेगी कहीं पर। शेडो एक्चुअली कुछ इस तरीके से डिस्प्लेस हुई होगी। पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है, क्या उसकी शेडो भी सर्कुलर मोशन कर रही है? शेडो तो दीवार पे ही बनेगी, दीवार तो एक प्लेन इस तरीके से है, तो वो सिर्फ ऊपर नीचे ही जा सकती है। तो यहाँ हो रहा है सर्कुलर मोशन, यहाँ नहीं हो रहा है। सिमिलरली अगर ऊपर से इस तरीके से लाइट आ रही होती तो उसकी परछाई कुछ इस तरीके से नीचे मूव करती। अगेन पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है, उसकी शेडो सर्कुलर मोशन नहीं कर रही है। तो हमें यहाँ पर ये चीज़ समझनी होगी, इसीलिए हम इसके लिए बोलते हैं कि भाई इसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी होती है, इसकी एंगुलर वेलोसिटी होती है, यहाँ सर्कुलर मोशन हो रहा है। अच्छा, इसका जो डिस्प्लेसमेंट है, लेट्स सी हमारे पास वाई एक्सिस है, तो इसको मैं बोल देता हूँ दिस इज वाई. क्या यही हमारे पास यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ this will also be equal to Y. Y और ए में क्या मैं कोई रिलेशन लगा सकता हूँ? यहाँ पर देखो ये हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एंगल हमारे पास थीटा पता है, तो मैं y की वैल्यू लिख सकता हूँ, y is equal to A के सामने वाला है, तो a साइन थीटा, और थीटा की वैल्यू एक्चुअली है ओमेगा टी। यहाँ पर हम लिख सकते हैं y is equal to A sine of omega t. ये आ गई हमारे पास सिंपल Harmonic Motion की इक्वेशन। तो यहाँ पर पार्टिकल सिंपल Harmonic Motion इस तरीके से कर रहा है। सिमिलरली मान लो थोड़ी देर बाद पार्टिकल यहाँ कहीं पे आ जाता है और उसकी अभी नीचे वाली शेडो की मैं बात कर रहा हूँ इस तरीके से, तो इसके लिए जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो क्या होगा, यहाँ पर इस तरीके से एक्स, ऑलराइट। अच्छा, यहाँ से एक्स यहाँ पे शेडो है, है ना, इस तरीके से ये पार्टिकल मान लो यहाँ तक आ गया है, उस केस में हमारे पास टोटल एंगल ये हो जाता है लेट्स से थीटा।
अब ये जो x है उसको मैं क्या बोल सकता हूँ, x is equal to ये वाला कंपोनेंट, इसको मैं लिख सकता हूँ, ये था हमारे पास एम्पलीट्यूड a, a का कॉस थीटा इज हमारा x। यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, x is equal to a cos omega t। ठीक, ये क्या हुआ हमारा x projection, this is x projection, और ये हमारा क्या था y प्रोजेक्शन। और ये जो हमारे पास आई ये एस एच एम की इक्वेशन आई है, ये जो आई ये भी हमारे पास एस एच एम की इक्वेशन आई है। इसको आपको याद करने की, रट्टे मारने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस समझ में आना चाहिए कि भाई यहाँ पर ये पार्टिकल इस तरीके से घूम रहा था, है ना, हमें इसका सेंस ऑफ रोटेशन भी बनाना आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये पार्टिकल अभी ऊपर जा रहा है तो यानी ये वाला इस तरफ ऊपर घूम रहा होगा तभी ये पॉसिबल है। ऐसा तो नहीं होगा कि ये पार्टिकल इस तरफ घूम रहा था लेकिन शेडो नीचे जा रही थी इस वक्त, वो तो नहीं हो सकता। सिमिलरली अगर ये यहाँ से इस तरीके से घूम रहा है, इसके नीचे वाला ये जो पार्टिकल है अभी वो इस तरफ आ रहा होगा। अच्छा एक और बात बताओ, t is equal to zero पे क्या हो रहा होगा? अगर t is equal to zero है तो यानी ये पार्टिकल जो सर्कुलर मोशन करता है वो एक्चुअली यहाँ पर रहा होगा। इस वाले एस एच एम को देखोगे तो वो मीन पोजीशन पर भी पार्टिकल है, लेकिन इस वाले एस एच एम में देखोगे तो वो एक एक्सट्रीम पर होता है, है ना। तो यही सब अंतर आ जाते हैं, कभी साइन यूज़ करना होता है, कभी कॉस यूज़ करना होता है। रटने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, हमें बस समझ में आना चाहिए कि एंगल किस तरीके से लिखे जाते हैं। इसके भी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। पिछले एग्जाम्पल में हमारा पार्टिकल यहाँ से घूमना इस तरीके से स्टार्ट हुआ था। अब इस बार मान लो हम बोल देते हैं कि इनिशियली वो यहाँ पर नहीं था, लेट से वो स्टार्ट ही होता है यहाँ से, ठीक है, या फिर यहाँ से मैं उसको स्टार्ट करवाता हूँ। अब ये यहाँ से स्टार्ट होगा, इस तरीके से घूमेगा और उसकी जो एंगुलर स्पीड है वो है ओमेगा। किसी भी टाइम टी के बाद वो यहाँ पर पहुँच जाएगा, तो देखा उसके बाद इस तरीके से उसका कुछ टोटल एंगल बनेगा। ये अगर मैं यहाँ से नाप रहा हूँ तो ये वाला जो एंगल था इनिशियली वो कुछ फिक्स्ड एंगल रहा होगा, वही होता है हमारा फाई। और यहाँ से थोड़े टाइम बाद टी बाद आप पहुँचोगे तो ये हो जाता है ओमेगा टी। तो एक बात बताओ मुझे, ये टोटल एंगल कितना हो जाएगा? अगर मैं टोटल एंगल की बात करूँ, let's say this is our total angle theta, क्या मैं लिख सकता हूँ theta is equal to phi plus omega t. और अभी हम देखेंगे हमने साइन के अंदर क्या देखा था, यही दो वैल्यूज़ होती हैं, इनमें से एक होता है हमारा इनिशियल फेज, तो इनिशियल फेज का ये मतलब होता है। अच्छा अब मुझे इसके एक्स प्रोजेक्शन की बात करनी है, तो इसका एक्स प्रोजेक्शन क्या हो जाएगा, ये है हमारा एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस पे इसकी शेडो आप देखोगे तो यहाँ पर आ रही है ना, तो इस केस में मैं बोलूँगा this is This is x projection. X projection में हम लिख सकते हैं x is equal to a, क्योंकि इसका रेडियस की वैल्यू है ए के बराबर, ए कॉस थीटा, है ना। यहाँ पर देखो इस ट्राइंगल में ये एंगल अगर थीटा है तो ये x की वैल्यू हो जाएगी ए कॉस थीटा। सिमिलरली अगर मैं y की बात करूँ तो देखो मेरे पास y कहाँ पर है, दिस इज y। Y को हम क्या लिख सकते हैं, देखो इस ट्राइंगल में आप देखो ये y है इस y के बराबर, और ये हो जाएगा a का सामने वाला, तो ये हो जाता है a sin theta, y is equal to a sine theta इस तरीके से। अब थीटा को आपको रिप्लेस कर देना है यहाँ से, तो हमारे पास वैल्यूज आ जाती हैं x is equal to a cos of omega t plus phi, और यहाँ पे y की वैल्यू हो जाती है a sine of omega t plus phi. तो हम जो एस एच एम की इक्वेशंस अभी तक लिखते आ रहे थे उसमें जो फाई होता था जिसको हम बोलते थे इनिशियल फेज है, तो इनिशियल फेज का ये मतलब होता है कि भाई हमारा जो रेफरेंस सर्कल में जो पार्टिकल घूम रहा है अब वो किसी यहाँ ज़ीरो एंगल से स्टार्ट नहीं हुआ है, बस इनिशियली उसकी कुछ पोजीशन थी वहाँ से वो स्टार्ट हुआ है। इसको हम किस तरीके से पता किया करेंगे, भाई क्वेश्चन में हमें चीज़ें दी होगा कि at t is equal to zero वो सेंटर पे नहीं था, कहीं ए बाई टू पे था या ए बाई रूट टू पर था। इस तरीके से आपको कुछ ना कुछ डेटा दिया हुआ होगा, उससे आप ये वैल्यूज़ पता कर पाओगे। हमें बस समझना आना चाहिए ये होता क्या है। The radius of the circle, the period of revolution, initial position and sense of revolution are indicated in the figure. The y projection of the radius vector of the rotating particle P is. तो देखो यहाँ पर हमारे पास t is equal to zero पर पार्टिकल यहाँ है और वो इस तरीके से घूमता है, तो किसी भी टाइम t बाद मान लो वो यहाँ पर इस तरीके से पार्टिकल हमारे पास आ जाता है। हम बोल सकते हैं हमारे पास एक ये एंगल आ जाएगा, this angle will be equal to कितना, ओमेगा टी के बराबर ऐसे में। अब हमसे पूछा इसका y प्रोजेक्शन की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी। Y प्रोजेक्शन कौन सा होने वाला है, ये वाला है ना। तो ये ऐसे रट्टे मत मारना कि y तो हमेशा साइन होता था या कॉस होता था। देखो यहाँ पर y प्रोजेक्शन क्या आएगा, अगर ये हमारा ओमेगा टी है तो y की वैल्यू हो जाएगी a कॉस ओमेगा टी। अब वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करके इक्वेशन बताओ कौन सी वाली सही है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखो यहाँ पर इस ट्राइंगल में अगर आप देखोगे तो ये हो जाता है हमारे पास y projection is this, this is y।
और इस ट्राइंगल में अगर ये एंगल है ओमेगा टी तो y की वैल्यू हो जाती है ए का कॉस कंपोनेंट। तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ y is equal to A cos of omega t. Amplitude की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर देखो इसको देख के मुझे पता चल रहा है एम्पलीट्यूड की वैल्यू है थ्री, तो y is equal to three into cos of omega की वैल्यू कितनी है, कोई मुझे बता सकता है ओमेगा कैसे पता चलेगा? यहाँ ओमेगा नहीं दिया हुआ लेकिन हमें टाइम पीरियड दिया हुआ है, तो मुझे दिया हुआ है t is equal to four which is equal to what, two pi upon omega. तो यहाँ से ओमेगा की वैल्यू आ जाती है pi by two radian per second. तो three cos pi by two t is going to be your answer, which is option number D. बहुत ही अच्छा सा ये सवाल था। हमारे पास बहुत सारे सिंपल Harmonic Motion के केसेस हैं, हमको उनके लिए फेज़ बताना है कि भाई उनका फेज़ क्या है। तो देखो हमेशा हमारे पास एक रेफरेंस सर्कल होना ज़रूरी है और रेफरेंस सर्कल में भी हमें देखना होगा कि किस डायरेक्शन में जो भी हमारा रेफरेंस पार्टिकल है वो किस तरफ घूम रहा है। ऐसे घूम रहा है तो अलग रिजल्ट आएगा, ऐसे घूम रहा है तो अलग रिजल्ट आएगा, इसलिए हर एक केस में वो रेफरेंस सर्कल का जो रोटेशन का सेंस है वो बना दिया गया है। अच्छा, हमारे पास पार्टिकल यहाँ पर था और वो इस तरीके से जा रहा था, तो पहली बात तो वो एस एच एम इस एक्सिस पे कर रहा होगा, तो हमें एक्स प्रोजेक्शन की बात करनी है। एक्स प्रोजेक्शन की बात करनी है तो हमारे पास रेफरेंस सर्कल पे जो भी पार्टिकल होगा उसकी शेडो ऐसे आ रही होगी, या फिर वो यहाँ होगा तो इस तरीके से आ रही होगी। अब हमें पता है कि पार्टिकल यहाँ पर है, एक चीज़ तो पक्की हो जाती है कि हमारा जो रेफरेंस सर्कल पे घूमने वाला पार्टिकल है वो या तो यहाँ पर होगा या फिर वो यहाँ पर होगा। यहाँ होगा तो वो इस तरीके से जा रहा होगा, यहाँ होगा तो वो इस तरीके से जा रहा होगा, क्योंकि रोटेशन का सेंस तो ऐसा है। अच्छा, हमारा ये जो छोटू सा पार्टिकल है ये इस तरफ जा रहा था, ये इस रेफरेंस सर्कल वाले की शेडो है, तो उससे हमें पता चल जाता है ये वाली चीज़ करेक्ट है, यहाँ से इस तरीके से आएगा तभी ये वाला पार्टिकल इधर मूव करेगा जो बेसिकली उसकी शेडो है। अगर हम यहाँ वाले को सेलेक्ट कर लेते तो देखो इसकी शेडो अगर होती तो ये पार्टिकल तो पीछे आना चाहिए था, वो तो नहीं हो रहा है। तो इससे हमें जो पता चल जाता है कि भाई हमारे पास जो रेफरेंस सर्कल पे पार्टिकल है वो एक्चुअली यहाँ से इस तरीके से घूम रहा होगा। इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी होगी वो ओमेगा होगी, जो इस एस एच एम की एंगुलर फ्रीक्वेंसी होने वाली है। This is our correct answer. Similarly मान लो हमारे पास ये केस है, अब देखो इसको अप्रोच करने का दूसरा तरीका, यहाँ से पहले आप ऐसे डायरेक्टली ये ड्रॉ कर दो कि भाई हमारे पास जो रेफरेंस सर्कल पे घूमने वाला पार्टिकल होगा वो या तो यहाँ हो सकता है या यहाँ हो सकता है। अब हमारे पास देखो सेंस रोटेशन का इस तरीके से है, तो एक पॉसिबिलिटी ये होती है कि यहाँ से वो पार्टिकल ऐसे आ रहा हो, दूसरी पॉसिबिलिटी यहाँ से ऐसे आ रहा हो। इन दोनों में से किसकी शेडो ये वाली हो सकती है, देख के पता चल रहा है वो इसकी शेडो रही होगी। तो हमारे पास एक्चुअली यहाँ पर हमारे पास पार्टिकल है, this is our correct answer. Centre से आपको इसको इस तरीके से आपको फिर जोड़ना पड़ेगा ये, और हमारा पार्टिकल यहाँ से इस तरीके से मूव कर रहा है। अब इसमें इनिशियल फेज किसको बोलोगे हमें पता ही नहीं है, है ना, ये यहाँ से स्टार्ट हुआ है, अभी हमें इतना पता है, ठीक है। अगर आपको यहाँ से नापना है तो आप बोलोगे कि भाई ये हमारे पास इनिशियल फेज इतना हो जाता है, उसके बाद यहाँ से आप ओमेगा टी से आगे जाओगे।
अगर हम यहाँ से इस तरीके से नापते तो हम बोलते हैं कि ये हमारा इनिशियल फेज था, उसके बाद यहाँ से जो भी आगे का एंगल हो जाएगा वो ओमेगा टी इस तरीके से आ जाएगा। चलो ठीक है, यहाँ पर बताओ क्या होगा, जल्दी से हम इस तरीके से ड्रॉ करेंगे यहाँ पर, और हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, या तो यहाँ पर पार्टिकल हो सकता है या यहाँ पर पार्टिकल हो सकता है। क्योंकि रोटेशन का सेंस इस तरीके से है और ये पार्टिकल इधर जा रहा है, यानी कि हमारे पास ये वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमारे पास रेफरेंस पार्टिकल यहाँ पर है, वो इस तरीके से मूव करने वाला है ओमेगा से, सेंटर से इसको जोड़ देंगे, ये हमारे पास फेज आ गया उस वक्त यहाँ पर है। कहाँ से नापना है वो डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन हमें बताया जाएगा, यार यहाँ से नापते हैं तो ये हमारा इनिशियल फेज हो जाएगा। ठीक, ऐसा भी बोला जा सकता है कि इनिशियल फेज आप यहाँ से नापो, उस केस में ये हमारा इनिशियल फेज हो जाएगा। डिपेंडिंग अपॉन आप कहाँ से नापते हो इनिशियल फेज उस तरीके से बदल सकता है। देखना आना चाहिए, सिचुएशन फिजिकली ऐसी रहेगी। लास्ट यहाँ पे बता दो जल्दी से, हमारे पास जो ऑप्शन बनेंगे वो ऑप्शन बनेंगे या तो यहाँ हो सकता है पार्टिकल या यहाँ हो सकता है। अब देखो यहाँ पर से इस तरीके से घूमेगा तो शेडो इस तरफ आ गया है, ये तो मुझे पता चल जाता है कि हमारा जो आंसर आने वाला है पार्टिकल यहाँ पर है, इस तरीके से ये ओमेगा से घूमेगा। अगर इनिशियल फेज इस जगह से नापा जा रहा है तो ये बन जाता है हमारा इनिशियल फेज। अगर इनिशियल फेज यहाँ से नापा जा रहा है तो ये बन जाता है हमारा इनिशियल फेज, या फिर इनिशियल फेज तो यहाँ से भी नाप सकते हो ना, तो उस केस में हमारा इनिशियल फेज नेगेटिव हो जाएगा, है ना। फिर वो इस तरफ आने वाला है पॉजिटिव में ओमेगा टी इस तरीके से, इसको हम बोलेंगे ओमेगा टी माइनस फाइव। इस केस में हमारे पास इनिशियल फेज नेगेटिव आ गया। तो बस देखने के अलग अलग तरीके हैं, एक्चुअली में पार्टिकल्स वही हैं, रेफरेंस फ्रेम आप किसको मानते हो उसके डिपेंड करता है कि हमारे पास इनिशियल फेज पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी आ सकता है। Two particles are performing SHM with same frequency and amplitude A. They are both seen together at A by 2 moving in opposite directions. The phase difference between them is. तो इस सवाल को किस तरीके से सॉल्व करोगे? Both are seen at A by 2. तो पहली बात तो यहाँ पर हमारे पास A by 2 है, तो ये हमारे पास x axis पे लेट से ये प्लस A है हमारे पास, ये है हमारे पास माइनस A, ये मीन पोजीशन थी। दोनों को A by 2 पर देखा गया है, एक इधर जा रहा था दूसरा उधर जा रहा था, ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो उसको भी बना सकता हूँ मैं, एक इधर जा रहा होगा और हमारे पास दूसरा वाला इस तरीके से आ रहा होगा। हमें बताना है इन दोनों के बीच में फेज़ डिफरेंस कितना है। अगर दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम हमें दी हुई है तो फ्रीक्वेंसी सेम है मतलब दोनों को टाइम पीरियड उतना ही लगने वाला है, तो उनका जो रेफरेंस सर्कल पे जो घूमने वाला पार्टिकल है वो सेम ओमेगा से दोनों में घूम रहे होंगे। अच्छा, दोनों के जो फेज़ आपको बनाने हैं तो देखो यहाँ से इस तरीके से आप लाइन ड्रॉ कर सकते हो, ये इस तरीके से, है ना। अच्छा, दोनों का जो हाँ पार्टिकल है उसका घूमने का जो सेंस है वो दोनों में सेम रखना है आपको, नहीं तो फेज डिफरेंस आप बता नहीं पाओगे। तो लेट से हम इस तरीके से घूमता हुआ बनाते हैं पार्टिकल को।
अब इस ब्लू वाले पार्टिकल की मैं बात करूँ तो ब्लू वाला पार्टिकल कहाँ पर है हमारे पास, यहाँ पर इस तरीके से वो पार्टिकल जा रहा होगा तभी उसकी शेडो इस तरफ जाएगी। और रेड वाले के लिए बात करोगे तो रेड वाले का जो रेफरेंस पार्टिकल होगा वो यहाँ पर इस तरीके से जा रहा होगा तभी उसकी शेडो इस तरीके से यहाँ पर मूव कर रही है। तो हमारे पास रेड वाला इस तरफ घूमता आ जाएगा ओमेगा से, ब्लू वाला हमारे पास इस तरीके से आ जाएगा ओमेगा से घूमता हुआ। अब इन दोनों के बीच का फेज डिफरेंस बताना है, कैसे बताओगे? देखो फेज होगा क्या, ये यहाँ पर इन दोनों को आप इस तरीके से ज्वाइन कर दो, है ना, और अब इसको फील करने की कोशिश करो, ये एक इस तरीके से कुछ आर्म है और ये ऐसे घूम रहा है ओमेगा से, ये ऐसे घूम रहा है ओमेगा से। अच्छा दोनों सेम ओमेगा से घूम रहे हैं तो बेसिकली इन दोनों के बीच का एंगल कभी चेंज नहीं होगा। तो ये एक फिक्स्ड एंगल है जो भी है, ये यहाँ पर ऐसे घूम रहा है, थोड़ी देर बाद ये यहाँ आ जाएगा, थोड़ी देर बाद ये यहाँ आ जाएगा, लेकिन इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस ऑफ एंगल है वो फिक्स रहता है और उसी को बोलते हैं फेज डिफरेंस। कितना है वो, क्या आप ज्योमेट्री देख के बता सकते हो ये वाला एंगल कितना है? वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है टू पाई बाई थ्री। देखो हमारे पास ये वैल्यू कितनी दी हुई है, ए बाई टू, दोनों ए बाई टू पर देखे गए हैं। ये था हमारे पास ए, तो ये जो एंगल आ जाता है ये एक्चुअली आ जाता है sixty degree, this turns out to be sixty degree. Similarly ये भी हमारे पास सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। दोनों के बीच में जो डेल्टा फाइव फेज डिफरेंस हो जाएगा वो हो जाएगा sixty plus sixty which is equal to one twenty degree या फिर two pi by three. Option number C becomes our correct answer. इस तरीके से आपको समझना आना चाहिए। ये जो वीडियो आपने देखा ये एक छोटा सा पार्ट है एक छोटे से क्रैश कोर्स का, जहाँ पे सिर्फ चालीस क्लासेस में दो दो घंटे की हमने कंप्लीट इलेवेंथ और ट्वेल्थ की फिजिक्स को कवर किया है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को भी इंक्लूड किया गया है। कलरफुल ग्राफिक्स हैं ताकि सब कुछ आपके दिमाग में सीधे घुस जाए और आप अच्छे मार्क्स ला पाओ जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करना चाहते हो। तो आ जाओ, link is in the description. साथ में आप Colourful Notes की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो, एब्सोल्युटली फ्रीली अवेलेबल है। Link is in the description, जरूर उसको चेकआउट करना और मेरे Vlogging Channel को सब्सक्राइब करो। हम मिलेंगे जल्दी।